है एवरिवन वेलकम टू हवीकेम क्लासेज तो दुस्तों आज हम पढ़ेंगे मैनिश रियक्षिन यह मैनिश रियक्षिन एक्जाम के पॉंट और फियू से बहुत ही इंपॉर्मेशन रियक्षिन है यह रियक्षिन जनरली एक्जाम में अधिकतर पूछे गए हैं सो चलिए देखते हैं इस रियक्षिन का फॉर्मेशन कीस प्रकार से होता है और इस रियक्षिन में क्या प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है सो दुस्तों मैं बता दूं आपको कि मैनिश रियक्षिन में रियक्षिन हम लोग इनॉल और एल्डी हैड और सेकेंडरी एमिन एज ए रियक्टेंट लेते हैं जिसमें हम सबसे पहले कार्बोनिल कोई कमपाउंड यह कार्बोनिल कमपाउंड है साइकलिक यही हमारा इनोल का फॉर्मेशन करता है इन मेकेनिजम मेकेनिजम में आप लोगों को बताऊंगा यह कार्बोनिल सैकलिक केटोनिक ग्रूप है कमपाउंड है जो की मेकेनिजम में इनोल का फॉर्मेशन करेगा एन इन दे प्रेजेंट ओफ फॉर्मेल्डि हाइड फॉर्मेल्डि हाइड सी डबल बॉन्ड ओ यह एच प्लस सेकेंडरी एमिन हैं इसकी प्रेजेंट में तो एच सी एल एंड ओ एच माइनस के प्रेजेंट में यह प्राइमरी एंड सेकेंड इसको तो फाइनली हमें प्रोडक्ट मिलता है वो इस प्रकार से यहां पस डबल बॉन्ड यहां से जुड़ेगा यह वाला ग्रूप शी एच टू शी एच टू फिर नाइट्रोजन उससे शी एच त्री एंड यह शी एच त्री इसको कहते हैं हम लोग बिटा अमीनो कार्बोनिल कार्बोनिल कंपाउंड ठीक है तो मैनिश रिएक्शन में प्रोडक्ट हमें बिटा अमीनो कार्बोनिल कंपाउंड प्राप्त होता है तो दोस्तों चलो इसे हम मेकनिजम कितरू समझते हैं कि बिटा अमीनो कार्बोनिल कंपाउंड का फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है ठीक है मेकेनिज्म तो सबसे पहले हम एलडी हाइड जो फार्म एलडी हाइड लिए है एच सी डबल बॉन्ट ओ ये एच प्लस प्रात्मिक सेकेंडरी एमिन सोरी सेकेंडरी एमिन लेते हैं इन दोनों का रिएक्षिन कराएंगे ये एच इससे हैं च3 कमबाइन और च3 नैट्रोजन का लोन पियर देखें ये नैट्रोजन का लोन पियर ये अटाइक करेगा इस कार्बन में इस कार्बन पर अटाइक करेगा ये बॉन इधर सिप्ट होगा तो देखते हैं ये किस प्रक होता है आपका CH2 हो जाएगा और यह ऑक्सिजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा और यह नाइट्रोजन नाइट्रोजन पर पॉजिट्व चार्ज क्योंकि यह अपना इलेक्ट्रॉन खोद यह ना और यह CH3 और यह CH3 और उससे इस प्रकार से इसका फॉर्मिशन होता है अब यहां क्या होता है यहां पस एच पॉजिट्व चार्ज का माइनस होगा ठीक है तो यह आपका बनेगा ओएच हो जाएगा यह वाला यह वाला ओएच यह उसमें आड़ होगा ना ओएच हो गया इससे है CH2 कंबाइन और यह नैट्रोजन से अटाइच्ट है नैट्रोजन विद लोन पेर और इधर CH3 CH3 अब नेक्स्ट क्या होगा धज्सी एजेड के साथ reaction करांगी इसका ओएचसी एल के साथ है 56 के साथ reaction होगा तो hydrogen जो है यहां एड होगा देखें किस प्रकार से यह oxygen oxygen यहां है CH2 और nitrogen पर लोन पेर एदर CH3 और यह वाला CH3 तो पहले से एक hydrogen तो यह इदर है ठीक है यह वाला अब यह HCL का एक hydrogen यहां एड होगा एड होगा एड होने के बाद यह अपना positive charge आ जाएगा ठीक है यहां पस positive charge आ जाएगा अब next क्या होगा next step में कि यह जो nitrogen का लोन पेर है यह इधर ट्रांसफर होगा और यह वाली बॉंड यहां से ब्रेक हो जाएगा और हमें finally मिलेगा इधर H2O remove हो गया और मिला हमें as a compound CH2 double bond यह nitrogen इसदर पे positive sign आएगा ठीक है यह वाला और इससे जुड़ा CH3 and here CH3 इतना हो गया इसको बोलते हैं हम I mine salt I mine salt ही आपका reaction में भाग लेगा और product का formation करेगा देखिए इस परकार से और हमें चाहिए इसके पस्चात हमें चाहिए इनॉल तो इनॉल का formation कौन करेगा इनॉल का formation आपका यह किटोनिक कार्ब साइक्लिक किटोनिक कंपाउंड करेगा यह हैड्रोजन के साथ प्रोटोनिक आड करेंगे इसको तो आड करेंगे तो यह डारेक्ट यहां बनाएगा आपका ओ एच ओ एच डबल बॉंड है और यह पॉजिटिव साइन के साथ और यहां यहां पहले से हाड्रोजन है ठीक है अब क्या होगा नेक्स स्टेप में यहां पस माइनस एच पॉजिटिव हो जाएगा एच पॉजिटिव यहां से ट्रांसफर होगा देखिए यह इस प्रकार से इधर ट्रांसफर होगा और यह बॉंड इधर सिप्ट होगा और यहां से हाड्रोजन लीब हो जाएगा ठीक है यहां से हैट्रोजन अगर लीब हो गया तो यह हमें इनॉल बना कर देगा यह ओ एच और इधर यह हैट्रोजन शिप्ट हुआ तो यह पॉंड तो यह है आपका इनॉल यह इनॉल का फॉर्मेशन हो गया अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि हमें आरे पास जो फॉर्मेशन हुआ है आई माइन साल्ट और यह इनॉल यह आपकास में रियक्शन करेंगे किस प्रकार से देखिए तो यह इनॉल हम आइज इस यहां पस लिखते हैं यह इनॉल हो गया ओ एच इस पर विट लोन प्यार लोन प्यार है ना प्लस इसका हम आई माइन साल्ट इसके साथ रेक्शन कराएंगे और यह इस तू डबल बॉंड यह नाइट्रोजन पर पॉजिटिव साइन और ही यह इस त्री और च्री तो देखिए रेक्शन में आगे क्या होगा कि यह जो लोन प्यार है ऑक्सिजन का लोन प्यार यह इधर ट्रांसपर होगा और यह जो बॉंड है यह CH2 पर अटाइक करेगा ठीक है यह CH2 पर अटाइक करेगा और यह वाली बॉंड इधर सिप्ट हो जाएगा नाट्रोजन में तो देखिए रिजल्टेंट कंपाउंड हमें इस प्रकार से मिलेगा यह हो गया इस पर डबल बॉंड आएगा और यह ऑक्सिजन ऑक्सिजन पर पॉजिटिव चार्ज क्योंकि एलेक्ट्रोण है शिप्ट तो इस पोजिशन पर आके अटाइच हो गया है सी एच टू हो गया और यह डबल बॉंड सिंगल बॉंड भी कंवर्ट हो गया और हिदे नाट्रोजन नाट्रोजन से सी एच त्री जो चुड़ा है ठीक है अब यह हो गया अब नेक्स्ट इस्टेप में यहां पर हमारत प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो जाएगा देखिए इसका माइनस एस पोजिट्यू करेंगे तब प्रोटोन की मूब होगा यहां से तो हमारा प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो जाएगा देखिए किस रिकार से तो यहां से यह हैड्रोजन लीफ करेगा यह इधर ट्रांसफर होगा यह hydrogen यहां से लीफ करेगा माइनास एच प्लस करेंगे ने यहां से इसको यह लीफ करा देगे ठीक है तो फाइनली हमें प्रोड़क्ट मिल गया यह डबल बॉंड ओ हो गया hydrogen तो निकल गया इधर CH2 निकल इधर CH3 और इधर CH3 तो फाइनली हमें हमारा प्रोड़क्ट जिसको हम लोग बोलते हैं बिटा अमीनो अमीनो कार्बोनिल कार्बोनिल कमपाउंड ठीक है यह आपका रिजल्टेंट कमपाउंड बन गया है तो दोस्तो इस पूरी प्रोसेस को हम लोग managed reaction कहते हैं यह बहुत important reaction है तो आशा करता हूँ वीडियो बहुत ही helpful होगी आप लोगों के लिए thank you so much for watching my video झाल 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 झाल